नमस्ते मित्रों, मैं आपकी चीनी दोस्त Meera और ये हमारे भारतीय भाई अखिल।
जी नमस्कार दोस्तों, और मेरा नाम अखिल पाराशर है और आज हम मौजूद है एक चांगसी प्रांत के वनथांग गांव में।
हाँ, ये यहाँ एक गांव है, लेकिन क्या आप आप जानते हैं इस गांव वर्ष 2020 से पहले गरीब गांव थे, लेकिन आप देखिए यहाँ अब कितना सुंदर है ये गांव। और आज मैं अखिल जी लेकर इस गांव में यात्रा कर रहे हैं। सुनाया गया है कि हालांकि वर्ष 2012 से पहले यहाँ एक गरीब गांव थे, लेकिन जो स्थानीय लोगों के साथ साथ और सरकारी सरकार की ओर से निवेश के साथ साथ यहाँ जो लोग कुछ गेस्ट हाउस या कुछ कैंटीन खोलने के साथ साथ अभी लोगों के जीवन बेहतर हो गए हैं।
दोस्तों यहाँ पर ये जो गांव है वनथांग गांव, आपकी आप खूबसूरती देख सकते हैं। देखिए इस यहाँ जो एकदम सुंदर आपको खूबसूरती आपको जो दिखाई दे रही है, तो ये गांव अपने आप में सुंदरता के लिए ये जाना जाता है।
देखिए
और यहाँ देखिए, और दूसरी चीज़ कि यहाँ पर जो गर्म पानी का जो झरना है वो यहाँ बहुत लोकप्रिय है, जिसे हॉट स्प्रिंग भी कहते हैं।
जी। हाँ, क्योंकि इस जगह में गर्म पानी बहुत प्रसिद्ध है, हॉट स्प्रिंग, तो बहुत ज़्यादा लोग हॉट स्प्रिंग के लिए, हॉट स्प्रिंग का आनंद उठाने के लिए यहाँ आते हैं। और जैसे अभी हम मौजूद हैं इस गेस्ट हाउस में, इस गेस्ट हाउस के, का मालिक तो स्थानीय लोग नहीं है, वे शंघाई से हैं। शायद आप मालूम है शंघाई जो जैसे भारत की मुंबई, तो शंघाई लोग हैं, वे व्यापार करते थे, लेकिन वे चार साल पहले इस गांव में आए और देखकर इतना सुंदर है और ये गर्म पानी हॉट स्प्रिंग कित, कितना अच्छा लगता है, इसलिए वे यहाँ निवेश किया और इस गेस्ट हाउस बनाया है। वहाँ यो छोटे छोटे मकान तो स्थानीय लोगों रहने वाले मकान है। यहाँ मैं मौजूद हूँ एक गेस्ट हाउस है। यहाँ स्विमिंग पूल भी है, स्विमिंग पूल भी है। ये नेचुरल थिंग्स है। देखिए ये लग्जरी गेस्ट हाउस, बीस हजार रुपए वाला गेस्ट हाउस है। सुंदर है लेकिन महंगा भी है। और आप देखिए यहाँ के लाइट एक चांद की जैसा है। देखिए ये चांद की जैसा है, जो चांद ये आकार तो आ, ये चांद की जैसा है, इसलिए तो इतना महंगा है क्योंकि इसमें सच्चाई बहुत अच्छा है। देखिए यहाँ एक आराम करने वाले कमरे हैं। शायद आप जैसे आप मालूम है कि चाइना में बहुत ज़्यादा लोग बौद्ध धर्म मानते हैं और बौद्ध धर्म लोग इस कमरे में शायद कुछ धार्मिक कार्यक्रम करते हैं या सिर्फ आराम के लिए है, माफ़ कीजिए क्योंकि मैं टर्म के बारे में जानकारी नहीं है। सुनाया गया है कि यहाँ ना केवल गेस्ट हाउस है, ना केवल कमरे हैं, बल्कि कुछ टेंट भी है, क्योंकि यहाँ का दृश्य बहुत अच्छा है, आप देख सकते हैं। और शायद कुछ लोग जो जंगल में रखने का अनुभव करना चाहते हैं, इसलिए यहाँ के मालिक ने आ, लोगों को कुछ टेंट भी तैयार किया है। यहाँ एक हजार हजारों सा वर्षीय पेड़ है जो हर साल के ऑटम में बहुत ज़्यादा फल पैदा पैदा हुआ है, पैदे हैं। क्योंकि यहाँ बहुत साफ है, वातावरण बहुत अच्छा है। इस रात को आप पूरी तरह से यहाँ देखिए, आप यहाँ बैठकर, यहाँ एक टेंट भी है, आप इस टेंट में रख सकते हैं और, और इस कुर्सी में तो ऊपर देखकर तो पूरी तरह से सितारे का आनंद उठा सकते हैं। वाह, बहुत अच्छा लगता है। देखिए ये टेंट है, हम पूरी तरह से आनंद ले सकते हैं। देखिए यहाँ भी कुछ सब्जी कुछ सब्जी उगाते हैं, सुंदर है। वाह, मेरे विचार में ये यहाँ के दृश्य तो बहुत सुंदर है, क्योंकि शहर में मैं तो इस प्रकार के दृश्य देख नहीं पाऊंगी, लेकिन सिर्फ गांव में इस प्रकार के दृश्य का आनंद उठा सकती हूँ। इस गांव में वे भी वर्ष 2012 से पहले एक गरीब गांव था, लेकिन स्थानीय लोग जो कुछ गेस्ट हाउस कैंटीन खोलने के जरिए पैसे कमाते हैं। शहर में रहने वाले लोग शायद उनके पास पैसे हैं, लेकिन वे शहर में इतना सुंदर दृश्य का आनंद उठा नहीं सकते हैं। इसलिए छुट्टियों में और रविवार में आसपास के गांव में जाते हैं, वे यहाँ स्थानीय खाने का आनंद उठाते हैं और स्थानीय सुंदर दृश्य का आनंद उठाते हैं। और इसके अलावा मुझे मालूम है कि जैसे कुछ आ, लोग इससे पहले वे सिर्फ चावल उगाते हैं और अभी शायद वे कुछ फल और कुछ सब्जी उगाते हैं और इसी तरीके से वे भी कुछ और ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। अगर मेरे भारतीय मित्र आपके पास मौका मिलेंगे तो ज़रूर इस गांव में ज़रूर विजिट करेंगे, क्योंकि वनथांग गांव में उनके गर्म पानी झरना बहुत प्रसिद्ध है। तो चाइना में बहुत ज़्यादा लोग यहाँ आते हैं, क्योंकि यहाँ के गर्म पानी झरना में सेलेनियम है जो कैंसर के विरोध कर सकते हैं और एंटीऑक्सीडेंट है, बहुत अच्छा है। यहाँ के सभी कमरे के स्टाइल तो अलग अलग है। जैसे ऊपर में हम देख गया है, हम हम हमने देखा है वो कमरे में जो पहाड़ के ऊपर से दृश्य का आनंद उठा सक उठा सकते हैं। लेकिन आप देखिए इस कमरे में जो थोड़ा सा जापानी स्टाइल है, यहाँ तो चाय पी सकते हैं। ये गर्म पानी जो नेचुरल से जो नेचुरल गर्म पानी है। देखिए यहाँ के बाथरूम भी बहुत साफ हैं और बहुत सुंदर हैं। यहाँ भी एक जापानीज शैली कमरे हैं तो लोग यहाँ चाय का आनंद उठा सकते हैं। रात को यहाँ शायद यहाँ बैठकर सीता आसमान पर सितारे का आनंद उठा सकते हैं। ये तो यहाँ के सबसे बड़ा कमरा है, सबसे बड़े कमरे हैं। आप अपने बेड बेड पर सीधा देखिए, सीधा सुंदर दृश्य का आनंद उठा सकते हैं। अगर आपको पसंद है ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। नमस्ते, लव यू ऑल।